तो let's go to the next question which is question number 56। Question number 56 पे चलते हैं गाइस। ये जो क्वेश्चन नंबर 56 है ये थोड़ा सा UPSC में भी हाईलाइट हुआ 2023 में जब इसमें अमेंडमेंट हुआ तो UPSC में भी हाईलाइट हुआ। तो यहाँ पे आपको पूछा गया कि फार्मर्स अमेंडमेंट बिल, तो क्वेश्चन नंबर 56 जो बात हो रही है as per the biological diversity amendment act 2003, उसमें एक वर्ड यूज हुआ उस एक्ट के अमेंडमेंट में, फार्मर्स वैरायटी, कि किसान की वैरायटी कौन सी है एक्चुअली में, किस वैरायटी को आप कहोगे किसान की वैरायटी या फार्मर्स वैरायटी, राइट। तो उस वैरायटी को आप क्या कहोगे? तो हम पहले थोड़ा बिल की हाईलाइट्स देख लेते हैं, तब हम इस क्वेश्चन पे वापस आए तो हमारे लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। तब हम इस क्वेश्चन पे वापस आए तो हमारे लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हम इस बिल को समझते हैं थोड़ा सा क्विकली। तो जो आप कहते हैं कि फोक वैरायटी या फार्मर्स वैरायटी, ये क्या होता है? Means a cultivated variety of plant that was developed and grown and exchange informally among the farmer. जो आपस में ही, मान लो किसी के एक किसान ने उगाया, बोला भाई मेरे यहाँ तो अच्छी प्रोडक्टिविटी आ रही है, तू लेगा क्या इसको, तू भी उगा ले, ठीक है। दूसरे ने उगाया, तीसरे ने पूछा भाई तूने क्या उगाया है यार, ये इतना बढ़िया उग रहा है, इतनी अच्छी प्रोडक्टिविटी है, मुझे भी दे दे। तो फार्मर वैरायटी उस वैरायटी को कहते हैं जो डेवलप की हो, ग्रो की हो और एक्सचेंज की हो विद इन द फार्मर्स, मतलब उन्होंने आपस में अपना जुगाड़ कर लिया, ठीक है। उन्होंने मतलब नहीं है कि, अ, कहाँ से मेरे पास आया कहाँ से नहीं आया, ठीक है। तो ये वैरायटी को हम फार्मर्स वैरायटी कहते हैं। तो जो मानसून सेशन था आपका पार्लियामेंट का 2003 का, both the houses of parliament pass the biological diversity amendment act 2023। क्या इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था इस बिल का, ये पता होना चाहिए। To reduce the pressure on wild medicinal plant by encouraging cultivation of medicinal plant, उन पे प्रेशर कम करने के लिए। दूसरा क्या था कि encourage the Indian system of medicine, कि हम अपनी जो आयुर्वेदिक है या होम्योपैथिक है, जो ट्रेडिशनल सिस्टम हमारा मेडिसिन का है, उसको बढ़ावा दे। तीसरा क्या था, facilitate the fast track research and patent application process, transfer of research result while utilizing the biological resources available in the India without compromising the objective of United Nations Convention on Biodiversity। मतलब सीबीडी को वायलेट भी ना करे, ना नगोया प्रोटोकॉल को वायलेट करे। आपको ये पता ही है बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड प्रोटोकॉल है नगोया, ठीक है। तो, अ, ये डेवलपमेंट कुछ कुछ वहाँ पे हुई। Let's, uh, uh, delve into the legislative evolution of the amendment and examining the initial, uh, amendment proposed in 2021 bill, insight from the Joint Parliamentary Committee, जो जेपीसी होती है आपकी, conclusive provision of 2023। तो ये इस तरह की बातें वहाँ पे हुई कि भाई हमें ऐसे ऐसे काम करना है और ये ये करके हमें देखना है कि जो ये हमारी जो इंडियन ट्रेडिशनल नॉलेज है वो बची रहे, the, the All the details we have added here, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ चेंज किए गए, ठीक है, जो चेंज किए गए ना, ठीक है, जो नोटेबल चेंजेस हुए कि क्या पेनल्टीज है, क्या अचीवमेंट है एंड ऑल, ठीक है। तो ये जो चेंजेस हुए उनको ध्यान में रखना है आपको थोड़ा सा कि क्या चेंजेस किए गए, काफी सारे चेंजेस वहाँ पे हुए, ठीक है। और कुछ कीवर्ड यहाँ पे, ठीक है, है ना, कुछ कीवर्ड ऐड हुए, ठीक है, है ना। तो ये आपको बस ध्यान रखना है कि कुछ कीवर्ड ऐड हुए थे। ये थोड़ा सा एक डिटेलिंग बस आपको देखनी है, जो मेन डिटेलिंग थी वो मैंने आपको बता दी कि किस लिए किया गया था। अब देख लेते हैं इस क्वेश्चन को कि ये क्या कहता है, ठीक है, क्योंकि मीनिंग से क्लियर है उसके कि मेन पर्पस क्या था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 56, ठीक है। तो पहले चलते हैं, कहता है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी अमेंडमेंट में 2000 फार्मर्स वैरायटी क्या है। अब आपको ये तो मैंने बता ही दिया कि किस चीज को फार्मर्स वैरायटी किया, कि हमने डेवलप किया, हमने ग्रो किया और आपस में एक्सचेंज कर लिया दोस्तों दोस्तों ने। तो has originated and persisted under cultivation और was specifically use for the purpose of cultivation, ठीक है। तो ये तो इसमें नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि इसका पर्पस नहीं था, ये तो बाय चांस फार्मर ने किया और उसको मिल गया कि भाई ये अच्छा ग्रो कर रहा है तो तू भी इस्तेमाल करके देख ले, ठीक है, है ना। तो ये तो फार्मर का जुगाड़ है, ये किसी साइंटिस्ट का जुगाड़ नहीं है, फार्मर का जुगाड़ है। तो पहला ऑप्शन तो कट गया, ये साइंटिस्ट ने कुछ नहीं किया, इसमें फार्मर ने जुगाड़ किया, ठीक है। दूसरे पे आ जाते हैं, it was developed, grown and exchange informally among the farmer, ठीक है, है ना। तो ये तो कुछ कुछ बनता है, ठीक है, है ना। तो ये तो फॉर्मल या इनफॉर्मल वे में उन्होंने शेयर किया आपस में। तीसरा जो अभी हम देखेंगे ऑप्शन छांटने में आपको कितनी समझदारी दिखानी थी, has been traditionally cultivated and evolved by the farmer, ये तो पक्का पक्का है कि भाई ये तो इसी के लिए डेवलप हुआ था, ये हुआ। नेक्स्ट, अब आपको अगला क्या कहता है, कहता है it's a wild relative और the land race of a variety about which the farmer possesses the common knowledge. ये बड़े काम की चीज है, ठीक है, है ना। तो यहाँ पे अगर मैं ऑप्शन देखूँ, ए तो होना नहीं चाहिए किसी में भी, है ना, और लास्ट भी देख लेते हैं, इसीलिए आपको सारे ऑप्शन एग्जाम में पढ़ने जरूरी है। कहते हैं was grown by ancient farmer and their successor, नहीं ऐसा नहीं है भाई, जो जिस समय पे ग्रो कर रहा है वही इसको एक्सचेंज करेगा, ये नहीं मेरे दादाजी ने उगाई थी और मैं इसको एक्सचेंज करूँगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो ये चौथा ऑप्शन भी गया। तो आपको नेगेशन टेक्निक भी बहुत यूज करनी है। अब मेरे पास कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं होना चाहिए जिसमें ए हो या ई हो। ये भाई साहब कट गए, ये भाई साहब कट गए, ठीक है। अब मेरे पास दो ही ऑप्शन बचते हैं, या तो मैं सेकंड लूँ और या मैं थर्ड लूँ।
अब जब मैंने इसके वर्डिंग्स पढ़े, ठीक है, तो आपको क्या लगता है जो स्टेटमेंट सी और डी है वो ज्यादा अप्रोप्रिएट है? जैसे आपको UPSC में चूज करना पड़ता है ना, ठीक है, नहीं, समझने में दिक्कत नहीं होगी अगर शांति से पढ़ोगे तो, शांति से पढ़ना ही क्वेश्चन को आधा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा आपका। तो अब आप देखेंगे कि ये जो फॉर्मली इनफॉर्मली वाली बात कहीं कहीं ही नहीं गई फार्मर्स वैरायटी में, ठीक है, कि फॉर्मल एक्सचेंज है इनफॉर्मल एक्सचेंज है, ठीक है, कि बस दे दिया हमने तो, ठीक है, है ना, तो हमने उसको ग्रो किया, कल्टीवेट किया और बस दे दिया। क्योंकि लाइन जब आपने पढ़ी हो अगर 56 क्वेश्चन में, तो लाइन में हमने क्या लिखा है, वहां पे हमने लिखा है कि cultivated variety of plant that was developed, growth, grown and exchange informally among the farmer, ठीक है। उसके बाद has been traditionally cultivated and evolved. तो अगर मैं बी पे जाता हूं तो ये जो लास्ट ऑप्शन है कि वो डेवलप कहां से हुई थी, उनकी कॉमन नॉलेज से हुई थी, तो ये छूट जाता है। लेकिन ये छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि मेन क्रक्स तो इसमें यही है कि ये वाइल्ड रिलेटिव था, ठीक है, किसी लैंड रेस का, जो वहीं पे ग्रो करते करते फार्मरों ने अपनी नॉलेज के हिसाब से डेवलप किया कि हमारे लिए ये बेस्ट है। तो इस केस में हमें सी और डी ज्यादा बेहतर ऑप्शन है, जिसको आप कहते हो कि मोस्ट अप्रोप्रिएट। तो इसीलिए हमने सी और डी पे दाव लगाया। ऐसा नहीं कि बी खराब ऑप्शन था, ऐसा UPSC में भी आता है कि 1 2 2 3 2 3 कौन अप्रोप्रिएट है। तो कई बार आपको ये डिसीजन लेना पड़ेगा। इसीलिए मैं कहता हूं क्वेश्चन को बहुत स्लो पढ़ो और ऑप्शन में से नेगेट करो जो आप जानते हो कि ये हो नहीं सकता। तो यहाँ पे आपका most appropriate answer guys third हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि मेन क्रक्स तो यही था कि फार्मरों ने एक वाइल्ड रिलेटिव या उसी किसी लैंड पे होने वाली उसी रेस से उस वैरायटी को पिक किया था। तो in this question number 56 the correct answer is third, ठीक है। तो आपको कई बार ऐसा मौका आएगा, इस बार वाले एग्जाम में भी ऐसा मौका आएगा that you have to choose among the two options. तो आपको ये तो आपकी डिसीजन पावर से लेना पड़ेगा कि इसमें बेस्ट मुझे कौन लग रहा है। वो आप तभी ले पाओगे जब आप कुछ ऑप्शंस को नेगेट करोगे और कुछ ऑप्शन को ध्यान से पढ़ोगे। तो 56 का आपका हो गया जी थर्ड। क्या ये क्वेश्चन क्लियर है सबको? जल्दी बताइए फटाफट से। क्वेश्चन नंबर 56 क्लियर है? ठीक है, चलिए आगे चलते हैं हम लोग। Now we will start with question number 57.